नमस्कार दोस्तों, कार कमपे रोज में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नई क्रेटा और मार्किट की सबसे लोग पिर ये कॉमपेक्ट SUV की तुन्ना जो हैं विटारा व्रेजा, नेक्शन और इको स्पोर्स तो दोस्तों क्या बाके में क्रेटा इन कॉमपेक्ट SUV से एक स्रेणी उपर की गाड़ी है क्या वे उनसे जादा सक्तिसाली है, क्या उनसे जादा फीचर्स है, क्या उसका माईलेज सबसे बैतर है, क्या वे जादा कमफर्टेवल गाड़ी है ऐसे सारे सवालों का जबाब पाने के लिए देखते रही है कार कंपेरोज का क्रेटा वर्सिस नेक्षन, इको स्पोर्ट्स और बेटारा विरेजा कंपेरीजन वीडियो दोस्तों बात करते हैं कीमत की क्रेटा डीजल मैनुवल का टॉप एंड मोडल इको स्पोर्ट्स से 5 लाक रुपे महंगा है और नेक्षन बेजा से 7 लाक रुपे महंगा है ऐसा क्यों? हुंड़ा कितना भी उसे उपरी स्रेंडी की गाड़ी क्यों न बोलता रहे असलियत तो यह है कि इको स्पोर्ट्स ब्रेजा और नेक्षन की तरह क्रेटा भी वी सिग्मेंट हैच्पेक प्लेट्फों पर आदारित है जो है उनकी एलिट आइटवन्टी लेकिन फोर्ट, टाटा और मारूती की तरह हुंड़ाई अपनी गाड़ी की लंबाई 4 मीटर के अंदर नहीं रख पाई इस वज़ाए से उस पर ग्रहागों को ज़्यादा टेक्स देना पड़ता है फीचर्स, इंजन और सर्स्पेंशन के मामले में वह बाकी तीन गाड़ियों से दो कदम पीचे ही है जो हम आगे दिखाएंगे ज़्यादा पैसे देखकर हमेशे बाहतर गाड़ी आती है या मिलती है इस विरहम में ना रहें दोस्तो क्रेटा का टॉपेंड पैटर्न मैनुवल भी इको इस्पोर्स से 4 लाग रुपे महंगा है और नेक्शन से 6 लाग रुपे महंगा है दोस्तों बात करते हैं यूनिक फीक्चर्स की 5 लाग रुपे महंगी होकर भी क्रेटा एको इस्पोर्स टाइस्टेनियम पिलस से 5-6 फीचर्स कम हैं जो है टेली स्कूपिक स्टीरिंग एड़ेस्टमें टायर प्रेसर मॉनिटरिंग सिस्टम ऑटोमेटिक रेंड सेंसिं फीचर्स हैं क्योंकि वह बहुत सस्ती गाडियां हैं लेकिन अगर आप 11 लाग रुपे वाली चारो गाडियों के सिग्मेंट की तुलना करते हैं तो नेक्शन और ब्रेजा में सबसे ज्यादा फीचर्स है एको स्पोर्स में उससे कम और क्रेटा में सबसे कम दोस्तों बात सब्क्राइब नंगें सब्सक्राइब बंसे अब्सक्राइब लेकिन हमारे दौरां गाडियों जितना ही पाया गया और 1.6 मोडल का सिर्फ 1 km प्रत्ति लिटर कम पाया गया सिर्फ क्रेटा डीजल आटोमेटिक का माईलेज ब्रहजा और नेक्षान ओतर से 3 km प्रति लिटर कम पाया गया पैटर। मनोल मोडल्स में भी क्रेटा का pra अर आज माईलेज नेक्षन और EcoSports से 2 km परती लीटर कम है क्रेटा पेट्रोल आटोमेटिक का माइलेज EcoSports से 1.5 km परती लीटर जादा है लेकिन Nexon से 2.5 km परती लीटर कम है हमारे विसलेशन के दोरान क्रेटा मैनुवल का माइलेज EcoSports और Nexon से सिर्फ 1 km परती लीटर कम पाया गया और क्रेटा आटोमेटिक का माइलेज EcoSports आटो के समान मगर Nexon आटो से 2 km परती लीटर कम दोस्तों बात करते हैं पिकप और स्मूथनेस की क्रेटा में दो डीजल इंजन के विकल्प उपलब्द है 1400cc और 1600cc 1600cc वाले इंजन काफी सक्ती साली है हाई आर्पिम पे उसका पिकप Nexon से थोड़ा सा बहतर है और ब्रेजा EcoSports से तो काफी बढ़िया है लेकिन उसमें टर्वो लेग की समश्या है 2000 आर्पिम के नीचे उसका पिकप बहुती कमजोर है उसके विपरीत Nexon और EcoSports में बिल्कुल भी टर्वो लेग मौजूद नहीं है इस बज़ा से सेरी ट्रेफेक में गाड़ी चलाते बक्त आपको करेटा में वारवाल गियर बदलने पड़ते हैं करेटा के 1400 CC मोडल का पिकप तो बहुती कमजोर है और उसमें भी प्रवो लेग की समश्या है बस इसमूद नहीं के मामले में हुंड़ी के डीजल इंजन अन्य तीनों गाड़ियों से काफी स्मूद तो सांत है क्रेटा पेट्रोल में 1600 CC का बिना टर्वो चार्जर वाला इंजन है उसमें नेक्शन के 1200 CC टर्वो चार्ज इंजन जितना टॉर्क भी उपलब नहीं है ओबर्टेकिंग करते वक्त उसका पिकप नेक्शन से काफी कमजोर लगता है इको स्पोर्स पेट्रोल का पिकप बिल्कुल क्रेटा के समान है इसमूथने इसके मामले में करेटा पेट्रोल इको स्पोर्स और नेक्शन से थोड़ी थी बहता है आटमेटिक की बात की जाए तो करेटा और इको स्पोर्स में टॉर्क कनवर्टर प्रकर का ट्रांसमिशन दिया हुआ है जो ब्रेजा और नेक्षन के AMT से थोड़ा सा हिस्मूस है लेकिन AMT जितनी तेजी से गियर नहीं बदल पाता है और माइलेज भी AMT से बहुत कम देता है दोस्तों बात करते हैं अंदरूमी जगा और कमफर्ट की ये चारो गाड़ियों छोटी हैचपेक्स के प्लेटफॉम पर आधारित हैं क्रेटा I20 के प्लेटफॉम पर Ecosports Vista के ब्रेजा Shift के और Nexon Indica Vista के प्लेटफॉम पर इस बज़े से इन गाड़ियों के वीतर साधारन हैचपेक्स जितनी अंदरूमी जगा अफलब्त है और विरेजा से 70 लीटर ज्यादद है इनटिरियर्स के मामले में क्रेटा अन्य तीनों गाड़ियों से एक सेंडी ऊपर की गाड़ी लगती है उसके इनटिरियर्स की बनाबट और गुडवत्त्या अन्य तीनों गाड़ियों से काफी सरेष्ट है नई Eco Sports और Nexon के इंटीरियर भी काफी आग कर सक हैं वहीं व्रेजा के इंटीरियर सबसे वेकार और पिलास्टिकी हैं लेकिन टिकाव पन के मामले में टाटा और फोड की गाडियों के इंटीरियर फिचले 20 साल में कभी मारूती और हुंडे की गाडियों इतने टिकाव सावित नहीं हो पाए हैं दोस्तों बात करते हैं पकड़ और सस्पेंशन की क्रेटा का चैजिस सस्पेंशन कितना वगवास है या नेक्सन भ्रेजा और एको स्पोर्स से तुलना करके पता चल जाता है क्रेटा का सस्पेंशन को जादा ही नर्म बनाया गया है इस वज़े से वह दीमी रफ्तार पर गड़ों को अच्छे से सोक लेती है लेकिन जैसे ही रफ्तार बढ़ने लगती है वह गड़ों पर उचलने लगती है और अपना संतूलन खोनने लगती है इसके विप्रीत नेक्शन किसी भी रफ्तार पा गड़ों को क्रेटा से काफी बहतर सूख लेती है और अपना संतुलन जमा कर बनाए रखती है इको स्पोर्स का सस्पेंशन नेक्शन से थोड़ा सा सकत है लेकिन फिरुवी वे गड़ों को क्रेटा से बहतर सूप लेती है ब्रेजा का सस्पेंशन सबसे ज़्याद सकत है इसलिए वे गड़ों और स्पीड विरेकर्स को ठीक से सूप नहीं पाती लेकिन उसका फायदा यह है कि वह मोडों पर सबसे बढ़िया पकड और नेंतरन दर्थाती है ब्रेजा चारों में सबसे ज़्यादा तेजी से और चपलता से दिसा वदल करती है इको स्पोर्स भी मोडों पर काफी बहत्तिन रूप से पकड बनाए रखती है और चारों गाड़ियों में सबसे बढ़िया राइड हैंडलिंग बेलेंस बाली गाड़ी है नेक्सन भी गड़ों पर अच्ची पकड बनाए रखती है लेकिन उसमें वार्डी जोल यानि की डायवाय डोलने की पिरभरती भी मौजूद है लेकिन सबसे गटिया है क्रेटा जिसमें सबसे ज़्यादा बॉर्ड जोल मौजूद है वेब मोडों पर सबसे जल्दी अंडरे स्टीर करने लगती है यानि की फिसलने लगती है और उसके स्टीरिंग भी सबसे हलका और निरजीव है दोस्तों बात करते हैं क्वाल्टी और मेंटिनेंस की मारूती और हुन्डई की सारी गाड़ियां आग तक बहुत टिकाओ और वरोसे बन साबित हुई हैं इसके विप्री टाटा और फोड की गाड़ियां काफी बदनाम रही हैं फोड ने अब उसके एको स्पोर्स और आइकन के दुनों से काफी सुधार की हैं लेकिन आज भी वह हुन्डई या मारूती के आसपास भी नहीं है टाटा मोटर्स की गाड़ियां अच्छी दिखने लगी हैं इसलिए उनका टिकाओ उपन भी अपने आफ फुरुदर गया होगा ऐसा सोचने की गल्ती बिल्कुल भी ना करें आज भी Tata Motors की गाड़ियां में सबसे ज़्याद बिगाड़ पाए जाते हैं Tata Motors की सर्विस तो उससे भी बत्तर है Food की सर्विस भी उतनी अच्छी नहीं है मारूती और हुंड़े दोनों की सर्विस काफी अच्छी है Tata और Food के सर्विस सेंटर भी मारूती और हुंड़े से काफी कम है इस सब का नतीचा सेकंड और हुंड़े की गाड़ियां Tata और फोड की गाड़ियों से काफी बहुत ज्यादा कीमत पाती है दोस्तों बात करते हैं अंतिम निर्ने की तो दोर्तो जैसा आपने देखा Hyundai चारो गाड़ियों में सबसे गठ्या चैजी सस्पेंशन और EcoSport से 5 फीचर्स कम देने के बाब जूद अपनी गाड़ी 6 लाग रुपे महंगी बेच रहा है पिकप, माइलेज, अंदरूमी जगा और कमफरेट के मामले में भी वे 6 लाग रुपे जादा देने लायक बिल्कुल भी नहीं है अगर आप मैनुवल गेर वाली गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो क्रेटा के कमजोर लो एंड टॉर्क से आपको हर रोज यूजना पड़ेगा ज्यादा पैसे देकर भी हर रोज की माता पच्ची खरीद लेना बाकई में एक बहुत बड़ी गलती रहेगी दोस्तों तो अगर आपको मैनुवल गेर वाली गाड़ी खरीदनी हो तो इको स्पोर्ट टाइटिनियम प्लस आपके लिए सबसे बड़िया परिया है उसमें आपको क्रेटा से ज्यादा फीचर दमदार लो एंड टॉर्क बहतरीन पकड़ और सस्पेंशन कमफर्ट तो मिली जाएग अगर आपको नई क्रेटा इको स्पोर्ट नेक्शन या व्रेजा की अन्य गारियों के साथ कंपरिजन देखने में दिल्चस्वी है तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिविकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें और अपनी प्रतिक्रि